Hey guys, welcome to EDUKEM channel. In this video lecture, we are going to discuss about redox reaction. तो Redox Reaction एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, तो इस Lecture में हम लोग इसको डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले हम लोग देखेंगे कि इंट्रोडक्शन कि कैसे एक रिएक्शन फॉर्म होता है और रिएक्टेंट क्या है या और प्रोडक्ट क्या है। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता क्या है और रिडक्शन रिएक्शन होता क्या है। Next, how to define this oxidation and reduction reaction using the classical concept, then the modern concept. और उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि कितने टाइप्स ऑफ रिएक्शंस होते हैं। तो यहाँ पे एक बेसिकली एक Redox Reaction दिया हुआ है जो कि रिएक्टेंट ए से ए जो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन शो कर रहा है और रिएक्शन बी से बी यहाँ पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन शो कर रहा है। तो इस कंप्लीट रिएक्शन को हम लोग Redox Reaction बोलेंगे। और इन द फर्दर स्लाइड्स में हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से एक Redox Reaction फॉर्म होता है और इसके डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पहले हम लोग इंट्रोडक्शन इस टॉपिक के बारे में देख लेते हैं। तो ये Redox Reaction है क्या? तो इससे पहले केमिकल रिएक्शन होता है क्या, इसको थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। तो एक केमिकल रिएक्शन होता है क्या है कि ये एक प्रोसेस है जो कि एक transformation of one of set of chemical substance to another substance. इसका मतलब ये है कि एक ट्रांसफॉर्मेशन होता है एक केमिकल सब्सटेंस से दूसरे केमिकल सब्सटेंस में। तो अब मान लो कि ये केमिकल सब्सटेंस है ए और ये ट्रांसफॉर्मेशन हो गया बी, तो इसको हम लोग कहते हैं रिएक्टेंट। और जो प्रोडक्ट फॉर्म हुआ है इसको बी जो यहाँ पे मैंने लिखा इसको बोलते हैं product. Okay, so reactant and product, अगर यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, कुछ केमिकल चेंज हुआ है, तो ये एक केमिकल रिएक्शन को बता रहा है। नेक्स्ट, एक केमिकल रिएक्शन क्या होता है कि जहां पे कि मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। इसका मतलब ये है कि जो हमने रिएक्टेंट लिया है और जो प्रोडक्ट फॉर्मेशन हुआ है, तो यहाँ पे क्या होता है कि वी ऑलरेडी नो जो रिएक्टेंट है वो एटम से बना हुआ है और एटम में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, राइट। जो मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो हमको प्रोडक्ट बना के देता है। तो कोई भी रिएक्शन हो जहां पे कि एक रिएक्टेंट होगा और वहां पे कुछ केमिकल चेंजेस होंगे due to the loss of electron और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो कि हमको प्रोडक्ट बना के देगा। तो ये होता है एक simple basic chemical reaction. So next हम लोग डिस्कस करते हैं कि रिडक्शन रिएक्शन में ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन है क्या और ये रिडक्शन रिएक्शन है क्या।
तो थोड़ा याद करेंगे हम लोग लोअर क्लास कॉन्सेप्ट में, जो कि क्लासिकल कॉन्सेप्ट है, आपका टेंथ क्लास या नाइन्थ क्लास का कॉन्सेप्ट है। तो उस केस में हम लोग को पढ़ाया गया कि ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, it is a chemical reaction in which oxygen is added और हाइड्रोजन इज रिमूव्ड। ये होता है सिंपल उसका डेफिनेशन, वो हमारे लोअर क्लास में पढ़ाया गया। तो इसको हम लोग थोड़ा सा एक एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर हम H N O two plus O two को रिएक्ट करवाएँगे तो ये बनेगा H N O three, right? H N O three, this is the nitric acid. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग ऑक्सीजन को ऐड कर रहे हैं नाइट्रस एसिड में, तो ये जो है इस रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे ऑक्सीडेशन। उसके बाद और एक रिएक्शन देखो, एग्जाम्पल दैट इज जिंक। अगर जिंक में मैं एच सी एल डाल दिया तो ये बन जाता है Z N C L two, Z N C L two plus H two, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, हमने हाइड्रोजन को निकाल दिया है और यहाँ पे एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, तो इस तरीके के रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ओके, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं रिडक्शन रिएक्शन के लिए। तो रिडक्शन रिएक्शन इसका सिंपली उल्टा हो जाता है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन होगा और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होगा। तो इसके लिए एक, एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे H two plus C L two, तो H two plus C L two अगर इसको रिएक्शन करवाएँगे so they will form two H C L. अब ये टू एच सी एल, ये जो रिएक्शन है यहाँ पे हाइड्रोजन को ऐड किया जा रहा है, so this reaction will be a reduction reaction. और एक एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, N two plus H two, N two plus H two क्या बनेगा, ये, ये बनेगा N H three, ammonia gas, so N H three. So यहाँ पे भी हाइड्रोजन को ऐड किया जा रहा है, तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन को और removal of oxygen. For an example, अगर मान लो कि ऑक्सीजन हमें निकालना है, so F E two O three, F E two O three plus A L, okay, यहाँ पे इसको अगर रिएक्शन करवाते हैं so they will form two F E plus A L two O three. अब इसको थोड़ा बैलेंस कर लेते हैं, दिस इज टू, ओके। सो यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग ऑक्सीजन को रिमूव कर रहे हैं, कहाँ से, आयरन से। So this type of reaction will be called as reduction reaction. So next हम लोग different type of chemical reaction की बात कर लेते हैं। So there are total six type of chemical reaction in nature are possible, जो कि आपने लोअर क्लास में भी पढ़ा होगा। सो, पहला रिएक्शन है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। अब कॉम्बिनेशन रिएक्शन नाम से ही हम लोग को पता चल रहा है कि टू और मोर सब्सटेंस यहाँ पे क्या होंगे, कॉम्बाइन करेंगे या उन, उनमें रिएक्शन होगा, ठीक है, और वो एक सिंगल सब्सटेंस बना के देगा। अब एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए यहाँ पे सोडियम है, ठीक है। अब सोडियम में मैंने सी एल टू डाल दिया, अब सोडियम और Cl2 अब यहाँ पे अगर रिएक्शन करेगा तो ये बन जाएगा NaCl, NaCl, ठीक है। सो दिस इज 2। तो यहाँ पे दो से ज्यादा अगर कोई भी रिएक्टेंट हम लोग लेते हैं और उसका रिएक्शन होता है तो that type of reaction will be called as combination reaction, क्योंकि दो से ज्यादा रिएक्टेंट जो है यहाँ पे कॉम्बाइन कर रहे हैं। नेक्स्ट डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अब डिकम्पोजिशन रिएक्शन, डिकम्पोज इसका मतलब है टूटना, इसका उल्टा, ठीक है। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या होगा कि एक compound break down into two और मोर सिंपल सब्सटेंस, ठीक है। अब यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं calcium carbonate. Calcium carbonate formula is CaCO3। So CaCO3 जब ये ब्रेक डाउन करेगा तो they will form calcium oxide plus carbon dioxide. अब यहाँ पे क्या हुआ है कि कैल्शियम कार्बोनेट ये ब्रेक डाउन हुआ है कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस में, राइट। तो यहाँ पे क्या है कि ये जो कंपाउंड है ये डिकम्पोज हो गया, तो this type of reaction will be called as decomposition reaction. तो guys next type of reaction हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। देखो नाम से ही पता चला डिस्प्लेसमेंट, इसका मतलब ये है more reaction metal is going to displace the less reactive metals, ठीक है। तो displacement reaction in a chemical reaction where one element displace another element, इसका मतलब ये है, तो इसको एक एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग देख लेते हैं। Example is zinc Z and zinc is going to react with HCl, okay. अब इसका अगर रिएक्शन करेंगे, देखो होता क्या है, तो यहाँ पे क्या है कि zinc is more reactive than hydrogen, तो होगा क्या, जिंक हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा और यहाँ पे ZnCl2 plus H2 का फॉर्मेशन होगा, ओके। तो यहाँ पे क्या है कि अगर रिएक्शन को बैलेंस करेंगे तो सो दिस इज 2, तो यहाँ पे बैलेंस हो गया। अब यहाँ पे जिंक जो है वो डिस्प्लेस किया, इसका मतलब ये है कि this is a displacement reaction, okay. Next one is the double displacement reaction. इसका मतलब क्या है कि बेसिकली यहाँ पे क्या होगा कि आयन का इंटरचेंज होगा। Is a reaction where positive and negative ion of two compound exchange place to form two और न्यू कंपाउंड। इसका मतलब ये क्या है कि आयन का यहाँ पे एक्सचेंज होगा। तो एक एग्जांपल के तौर पे हम लोग देख लेते हैं, potassium iodide K I, okay, K I अब यहाँ पे रिएक्शन किया P B N O three lead nitrate के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट है वो बनेगा K N O three plus P B I two, P B I two. अब इसको थोड़ा सा बैलेंस कर लेते हैं, this is 2, this is 2। तो यहाँ पे देखो क्या है कि पोटेशियम जो है ये डिस्प्लेस किया किसको, पीबी को, और ये डिस्प्लेस करके नाइट्रेट का जो आयन है उसको अपने साथ जोड़ लिया और एक नया कंपाउंड बना लिया। और यहाँ पे पीबी जो है वो डिस्प्लेस कर लिया पोटेशियम को और आयोडीन के साथ एक नया कंपाउंड बना लिया। तो इस तरीके का रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे double displacement reaction. So guys next हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कंबशन रिएक्शन। अब कंबशन रिएक्शन ये हमने लोअर क्लास में भी पढ़ा हुआ है। कंबशन मतलब होता है जलना। तो यहाँ पे क्या है कि कोई भी कंपाउंड अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो बेसिकली ऑक्सीजन क्या करता है, ऑक्सीजन उसको हेल्प करता है जलने के लिए। तो होता क्या है कि अगर कोई भी या फिर हाइड्रोकार्बन ले लो या हाइड्रोजन ले लो, ठीक है, तो reaction where in which a substance react with oxygen gas, oxygen gas के साथ उसको रिएक्ट करवाएँगे, जिससे कि वहाँ पे हीट एंड लाइट यहाँ पे फॉर्मेशन होगा। फॉर एन एग्जाम्पल, बहुत ही छोटा सा एग्जाम्पल है, H two plus O two, अगर ये रिएक्शन करते हैं so they will form H two O, पानी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि ये जो रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे कंबशन रिएक्शन। अब यहाँ पे आप और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, या मान लो कि आप सी एच फोर लेते हो, ठीक है, तो C H four is a methane gas, C H four plus O two, इसको अगर हम बर्न करवाते हैं तो so they will form C O two gas plus water. So this is also a combustion reaction. Okay, next हम लोग बात करते हैं Redox Reaction के बारे में। सो रिडक्शन रिएक्शन होता क्या है कि reduction reaction R E D, redox R E D, ये जो आर ई डी है ये आया है reduction reaction, O X stands for oxidation reaction, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक chemical reaction in which reduction and oxidation takes place simultaneously, मतलब एक साथ रिडक्शन भी होगा और ऑक्सीडेशन भी होगा, तो उस तरीके के रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे Redox Reaction. तो हमारा इस टॉपिक में हमारा फोकस जो है वो रिडक्शन रिएक्शन पे होगा। तो इन द फर्दर स्लाइड हम लोग देखेंगे कि कैसे एक रिडक्शन रिएक्शन को लिखा जाता है और कैसे उसका फॉर्मेशन होता है। Till then, thank you guys.